हाईजिया एर स्टेरिलाइजर गैजट के टॉप कवर को धीरे से उपर की दिशा में उठाएं अब सी एफल को होल्डर में लगाएं हाईजिया सिलेंडर को दिखाए गए एरोज की तरफ से पकड़ें और सीधे हाथ की तरफ लगाएं ध्यान दे कि सिलंडर जैसा की एरोस द्वारा दिखाया गया है उसी तरहां लगा हो। अब हाईजिया एर स्टेरिलाइजर गैजट का टॉप कवर बंद करें। दिवार पर लगाने के लिए दिये गए स्क्रूज पर गैजट को लगाएं। बहितर रिजल्ट्स के लिए गैजट ने अपना काम करना शुरू कर दिया है। गैजट के स्टार्ट होने के चार घंटे के अंदर अगले पैनल के पांचो ग्रीन इंडिकेटर्स जलने लगेंगे। जो ये दिखाता है कि हाईजिया एर स्टेरिलाइजर अपनी पूरी कपैसिटी से काम कर रहा है। क्य और फिर आठ घंटे स्लीप मोड में रहेगा और ये प्रोसेस अगले 6 महिने तक चलती रहेगी। गैजट के 6 महिने चलने के बाद गैजट के अगले पैनल में चेंज रीफिल इंडिकेटर साइन चमकने लगेगा। चेंज रीफिल इंडिकेटर दिखाता है कि आपके हाई पैजिया एर स्टेरिलाइजर का रीफिल अब एक्सपायर हो गया है और आप अपने गैजट के रीफिल को बदलें।